नमस्कार जी एस आर के टी एकेडमी के ऑनलाइन पोर्टल पर आप सभी लोगों का हृदय की गहराइयों से स्वागत है। प्यारे विद्यार्थीगण, मैं आप लोगों को अवगत करा दूँ कि ये आज दशकों से जो है कोरोना के नाम पे संस्था बंद है और शासन और प्रशासन का गाइडलाइन मिला हुआ है जिसका हम लोग आज पालन कर रहे हैं। और इस पालन के बारे में बता दूँ कि करना भी जरूरी है। तो बहुत सारे बच्चों में एक भ्रम पैदा हो रहा है कि लग रहा है कि सर लोग कोचिंग को बंद कर दिए। तो पहली बात तो ये जान लीजिए कि ये मैंने नहीं बंद किया, ये शासन और प्रशासन के लोगों द्वारा कहा गया है कि कोचिंग इतने तक बंद रहेगी, इसलिए बंद किया गया। प्रश्न उठा आपके भविष्य की, तो आप लोगों से ज्यादा चिंता इस एस आर के टी एकेडमी को है आपके भविष्य को लेकर, क्योंकि आपका एक पर्सनल भविष्य है, इसका बहुत सारे लोगों में भविष्य है। तो विद्यार्थीगण प्यारे, मैं आप लोगों को बता दूँ कि संस्था बंद है, अभी 30 तारीख तक डेट मिली हुई है और संस्था आपके हित में ही कार्य करेगी। अगर 30 तारीख के बाद देखा जाएगा, अगर नहीं बात बनती है तो हम लोग कोशिश करेंगे कि ऑनलाइन क्लास ही आपको दें। उससे पहले जो बच्चे परेशान हैं, कॉल करके संस्था में आ रहे हैं, पूछ रहे हैं कब चलेगी, कैसे चलेगी, तो अभी 30 तारीख तक वेट कर लीजिए आप लोग। रह गई बात कोरोना कितना है कितना नहीं है, कुछ लोग कह रहे हैं कोरोना नहीं है, कुछ लोग कह रहे हैं है, हो या ना हो, संस्था को जो है शासन प्रशासन की बातें माननी है। आप लोग अगर घर पर बैठे हुए जितना पढ़ाया गया है, मैं आपसे आह्वान करूँगा, आपसे निवेदन करूँगा कि आप घर पर बैठकर और तैयारी करें, अपनी पढ़ाई को जारी रखें। क्योंकि मैं आपको बता दूँ, मैं एक छोटी सी लाइन लिखा हूँ, वो लाइन है कि आलस्य को त्याग कर नया प्रकाश माँगता हूँ, आलस्य को त्याग कर नया प्रकाश माँगता हूँ, अपने जो है आलस्य को त्यागने की कोशिश कीजिए। जब तक आलस्य को त्यागेंगे नहीं, तब तक कुछ होने वाला नहीं है। एक्सक्यूज मत गिनाइए कि मेरे पास कितने एक्सक्यूज है। यदि आप एक्सक्यूज गिनाएँगे तो फिर आप कुछ नहीं कर पाएँगे। मैं मानता हूँ कि कोरोना के कारण यदि संस्था बंद है, फिर भी आपको एक्सक्यूज नहीं गिनाना चाहिए। आप पढ़ाई कीजिए। और भी बहुत सारे हैं, यदि 10 दिन संस्था बंद है तो 10 दिन में और भी कुछ कर सकते हैं। घबराइए मत। कुछ लोग इसी को जो है अपना जो है वो एक जो है मूर्खतापूर्ण बातें करेंगे, हम जा रहे हैं घर, अब तो संस्था बंद हो गई, अफवाह झूठों का फैलाएँगे। तो इसलिए मैंने कहा कि आलस्य को त्याग कर नया प्रकाश माँगता हूँ, समस्याओं को अवसर बना लेना ऐसा हिंदुस्तान चाहता हूँ। डियर, इसमें संस्था की कोई गलती नहीं है, जो भी है वो शासन प्रशासन के लोगों का जो है वो बातें मानी जा रही हैं। और आप लोग अपनी पढ़ाई को जारी रखिए। कितने भी समस्या आए, कोई कुछ भी कहे, दो रोटी कम ही क्यों ना खाना पड़े, लेकिन पढ़ाई ज़रूर कीजिएगा। शिक्षा ऐसी विधा है डियर कि कहीं पर खड़े होके किसी से भी आप बात कर सकते हैं, अपने हक और अधिकार को ले सकते हैं और छीन सकते हैं, लेने की तो बातें ही छोड़ दीजिए। आज मेरी बातें आपको नहीं समझ में आ रही होंगी, लेकिन कुछ दिनों बाद ही मेरी आपको बातें ज़रूर समझ में आएँगी, इसलिए आप लोग समय को नुकसान न कीजिएगा। अंत में मैं अपनी बातों को विराम देना चाहूँगा, लेकिन मैं दो पंक्तियों से आपको अवगत कराऊँगा। मुश्किलें दिल के इरादों को आजमाती हैं, मुश्किलें दिल की इरादों को आजमाती हैं, तो स्वप्न की पर्दे निगाहों से हटाती हैं। गिरकर जिसने उठना सीख लिया, गिरकर जिसने उठना सीख लिया, मंजिलें भी उनकी कदमों में झुक जाती हैं। एक बात ध्यान दीजिएगा जनाब, एक बात ध्यान दीजिएगा, जब कभी भी मंजिलों से गुफ्तगू करने का मौका मिले ना, तो मंजिलों के साथ जो है वो स्वार्थी मत बनिएगा, हमेशा सारथी बन के रहिएगा, हमेशा सारथी बन के रहिएगा और अपनी मंजिलों पे चलते रहिएगा। समस्या आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकती, आपको परास्त नहीं कर सकती जब तक आपके हौसले उज्जवल हैं, जब तक हौसले आपके अडिग हैं। इसलिए अपने हौसलों को बनाए रखिएगा डियर। बहुत बहुत धन्यवाद।